सीआईईटी NCERT की ओर से प्रस्तुत है कक्षा-9 के लिए पाठ्यपुस्तक अर्थशास्त्र। अध्याय एक, Palampur Gaon Ki Kahani, पृष्ठ संख्या एक। अवलोकन। इस कहानी का उद्देश्य उत्पादन से संबंधित कुछ मूल विचारों से परिचय कराना है और ऐसा हम एक काल्पनिक गांव Palampur की कहानी के माध्यम से कर रहे हैं। Palampur में खेती मुख्य क्रिया है, जबकि अन्य कई क्रियाएं जैसे लघु स्तरीय विनिर्माण, डेयरी, परिवहन आदि सीमित स्तर पर की जाती हैं। इन उत्पादन क्रियाओं के लिए विभिन्न प्रकार के संसाधनों की आवश्यकता होती है, यथा प्राकृतिक Sansadhan, मानव निर्मित वस्तुएं, मानव प्रयास, मुद्रा आदि। Palampur की कहानी से हमें विदित होगा कि गांव में इच्छित वस्तुओं और सेवाओं को उत्पादित करने के लिए विभिन्न Sansadhan किस प्रकार समायोजित होते हैं। परिचय। Palampur आस पड़ोस के गांवों और कस्बों से भलीभांति जुड़ा हुआ है। एक बड़ा गांव रायगंज Palampur से तीन किलोमीटर की दूरी पर है। प्रत्येक मौसम में ये सड़क गांव को रायगंज और उससे आगे निकटतम छोटे कस्बे शाहपुर से जोड़ती है। इस सड़क पर गुड़ और अन्य वस्तुओं से लदी हुई बैलगाड़ियां, भैंसा बग्घी से लेकर अन्य कई तरह के वाहन जैसे मोटरसाइकिल, जीप, ट्रैक्टर और ट्रक तक देखे जा सकते हैं। इस गांव में विभिन्न जातियों के लगभग 450 परिवार रहते हैं। गांव में अधिकांश भूमि के स्वामी उच्च जाति के 80 परिवार हैं। उनके मकान, जिनमें से कुछ बहुत बड़े हैं, ईंट और सीमेंट के बने हुए हैं। अनुसूचित जाति अर्थात दलित के लोगों की संख्या गांव की कुल जनसंख्या का एक तिहाई है और वे गांव के एक कोने में काफी छोटे घरों में रहते हैं, जिनमें कुछ मिट्टी और फूस के बने हैं। अधिकांश के घरों में बिजली है। खेतों में सभी नलकूप बिजली से ही चलते हैं और इसका उपयोग विभिन्न प्रकार के छोटे कार्यों के लिए भी किया जाता है। Palampur में दो प्राथमिक विद्यालय और एक हाई स्कूल है। गांव में एक राजकीय प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र और एक निजी औषधालय भी है, जहां रोगियों का उपचार किया जाता है। एक काल्पनिक गांव Palampur की कहानी हमें किसी भी गांव में विभिन्न प्रकार की उत्पादन संबंधी गतिविधियों के बारे में बताएगी। भारत में गांवों में खेती उत्पादन की प्रमुख गतिविधि है। अन्य उत्पादन गतिविधियों में, जिन्हें गैर कृषि क्रियाएं कहा गया है, लघु विनिर्माण, परिवहन, दुकानदारी आदि शामिल हैं। हम उत्पादन के बारे में कुछ सामान्य बातें जानने के बाद इन दोनों प्रकार की क्रियाओं पर विचार करेंगे।
ये कथ्य आंशिक रूप से गिलबर्ट एटिन के शोध अध्ययन पर आधारित पश्चिमी उत्तर प्रदेश के जिला बुलंदशहर में एक गाँव से है। इस विवरण से स्पष्ट है कि Palampur में सड़कों, परिवहन के साधनों, बिजली, सिंचाई, विद्यालयों और स्वास्थ्य केंद्रों का पर्याप्त विकसित तंत्र है। इन सुविधाओं की तुलना अपने निकट के गाँव में उपलब्ध सुविधाओं से कीजिए। इस पृष्ठ पर एक चित्र है, चित्र एक पॉइंट एक, जिसमें एक गाँव का दृश्य दिखाया गया है। पृष्ठ संख्या दो। उत्पादन का संगठन। उत्पादन का उद्देश्य ऐसी वस्तुएँ और सेवाएँ उत्पादित करना है जिनकी हमें आवश्यकता है। वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन के लिए चार चीजें आवश्यक हैं। पहली आवश्यकता है भूमि तथा अन्य प्राकृतिक Sansadhan जैसे जल, वन, खनिज। दूसरी आवश्यकता है श्रम, अर्थात जो लोग काम करेंगे। कुछ उत्पादन क्रियाओं में जरूरी कार्यों को करने के लिए बहुत ज्यादा पढ़े लिखे कर्मियों की जरूरत होती है। दूसरी क्रियाओं के लिए शारीरिक कार्य करने वाले श्रमिकों की जरूरत होती है। प्रत्येक श्रमिक उत्पादन के लिए आवश्यक श्रम प्रदान करता है। तीसरी आवश्यकता भौतिक पूंजी है, अर्थात उत्पादन के प्रत्येक स्तर पर अपेक्षित कई तरह के आगत। क्या आप जानते हैं कि भौतिक पूंजी के अंतर्गत कौन-कौन सी मदें आती हैं? क, औजार, मशीन, भवन। औजारों तथा मशीनों में अत्यंत साधारण औजार जैसे किसान का हल से लेकर परिष्कृत मशीनें जैसे जनरेटर, टरबाइन, कंप्यूटर आदि आते हैं। औजारों, मशीनों और भवनों का उत्पादन में कई वर्षों तक प्रयोग होता है और इन्हें स्थायी पूंजी कहा जाता है। ख, कच्चा माल और नकद मुद्रा। उत्पादन में कई प्रकार के कच्चे माल की आवश्यकता होती है, जैसे बुनकर द्वारा प्रयोग किया जाने वाला सूत और कुम्हारों द्वारा प्रयोग में लाई जाने वाली मिट्टी। उत्पादन के दौरान भुगतान करने तथा जरूरी माल खरीदने के लिए कुछ पैसों की भी आवश्यकता होती है। कच्चा माल तथा नगद पैसों को कार्यशील पूंजी कहते हैं। औजारों, मशीनों तथा भवनों से भिन्न ये चीजें उत्पादन क्रिया के दौरान समाप्त हो जाती हैं। एक चौथी आवश्यकता भी होती है। आपको स्वयं उपभोग हेतु या बाजार में बिक्री हेतु उत्पादन करने के लिए भूमि, श्रम और भौतिक पूंजी को एक साथ करने योग्य बनाने के लिए ज्ञान और उद्यम की आवश्यकता पड़ेगी। आजकल इसे मानव पूंजी कहा जाता है। मानव पूंजी के विषय में और अधिक अध्ययन हम अगले अध्याय में करेंगे। इस पृष्ठ पर एक चित्र है, चित्र संख्या 1.2, जिसमें कारखाने में मशीनों पर कार्य करते श्रमिक दिखाए गए हैं।
चित्र में उत्पादन में प्रयुक्त भूमि, श्रम और स्थायी पूंजी की पहचान कीजिए। उत्पादन भूमि, श्रम और पूंजी को संयोजित करके संगठित होता है, जिन्हें उत्पादन के कारक कहा जाता है। Palampur की कहानी को पढ़ने के क्रम में हम उत्पादन के प्रथम तीन कारकों के बारे में और अधिक सीखेंगे। सुविधा के लिए इस अध्याय में हम भौतिक पूंजी को पूंजी कहेंगे। Palampur में खेती। एक, भूमि स्थिर है। Palampur में खेती उत्पादन की प्रमुख क्रिया है। काम करने वालों में पिछहत्तर प्रतिशत लोग अपनी जीविका के लिए खेती पर निर्भर हैं। वे किसान अथवा कृषि श्रमिक हो सकते हैं। इन लोगों का हित खेतों में उत्पादन से जुड़ा हुआ है। लेकिन याद रखिए, कृषि उत्पादन में एक मूलभूत कठिनाई है। खेती में प्रयुक्त भूमि क्षेत्र वस्तुतः स्थिर होता है। Palampur में वर्ष 1960 से आज तक जुताई के अंतर्गत भूमि क्षेत्र में कोई विस्तार नहीं हुआ है। उस समय तक गाँव की कुछ बंजर भूमि को कृषि योग्य भूमि में बदल दिया गया था। नई भूमि को खेती योग्य बनाकर कृषि उत्पादन को और बढ़ाने की कोई गुंजाइश नहीं है। भूमि मापने की मानक इकाई हेक्टेयर है। यद्यपि गांवों में भूमि का माप बीघा, गुंठा आदि जैसी क्षेत्रीय इकाइयों में भी किया जाता है। एक हेक्टेयर 100 मीटर की भुजा वाले वर्ग के क्षेत्रफल के बराबर होता है। क्या आप एक हेक्टेयर के मैदान के क्षेत्र की तुलना अपने स्कूल के मैदान से कर सकते हैं? पृष्ठ संख्या तीन। दो, क्या उसी भूमि से अधिक पैदावार करने का कोई तरीका है? यहाँ जिस प्रकार की फ़सल पैदा की जाती है और जैसी सुविधाएँ उपलब्ध हैं, उन्हें देखते हुए Palampur उत्तर प्रदेश के पश्चिमी भाग के गाँव की तरह लगता है। Palampur में समस्त भूमि पर खेती की जाती है। कोई भूमि बेकार नहीं छोड़ी जाती। बरसात के मौसम अर्थात खरीफ में किसान ज्वार और बाजरा उगाते हैं। इन पौधों को पशुओं के चारे के लिए प्रयोग में लाया जाता है। इसके बाद अक्टूबर और दिसंबर के बीच आलू की खेती होती है। सर्दी के मौसम अर्थात रबी में खेतों में गेहूँ उगाया जाता है। उत्पादित गेहूँ में से परिवार के खाने के लिए रखकर शेष गेहूँ किसान रायगंज की मंडी में बेच देते हैं। भूमि के एक भाग में गन्ने की खेती भी की जाती है, जिसकी वर्ष में एक बार कटाई होती है। गन्ना अपने कच्चे रूप में या गुड़ के रूप में शाहपुर के व्यापारियों को बेचा जाता है।
Palampur में एक वर्ष में किसान तीन अलग-अलग फ़सलें इसलिए पैदा कर पाते हैं क्योंकि वहाँ सिंचाई की सुविकसित व्यवस्था है। Palampur में बिजली जल्दी ही आ गई थी। उसका मुख्य प्रभाव ये पड़ा कि सिंचाई की पद्धति ही बदल गई। तब तक किसान कुओं से रहट द्वारा पानी निकालकर छोटे-छोटे खेतों की सिंचाई किया करते थे। लोगों ने देखा कि बिजली से चलने वाले नलकूपों से ज़्यादा प्रभावकारी ढंग से अधिक क्षेत्र की सिंचाई की जा सकती थी। प्रारंभ में कुछ नलकूप सरकार द्वारा लगाए गए थे, पर जल्दी ही किसानों ने अपने निजी नलकूप लगाने प्रारंभ कर दिए। परिणाम स्वरूप 1970 के दशक के मध्य तक 200 हेक्टेयर के पूरे जुते हुए क्षेत्र की सिंचाई होने लगी। भारत में सभी गांवों में ऐसी उच्च स्तर की सिंचाई व्यवस्था नहीं है। नदीय मैदानों के अतिरिक्त हमारे देश में तटीय क्षेत्रों में अच्छी सिंचाई होती है। इसके विपरीत पठारी क्षेत्रों जैसे दक्षिणी पठार में सिंचाई कम होती है। देश में आज भी कुल कृषि क्षेत्र के 40 प्रतिशत से भी कम क्षेत्र में ही सिंचाई होती है। शेष क्षेत्रों में खेती मुख्यतः वर्षा पर निर्भर है। एक वर्ष में किसी भूमि पर एक से ज़्यादा फ़सल पैदा करने को बहुविध फ़सल प्रणाली कहते हैं। ये भूमि के किसी एक टुकड़े में उपज बढ़ाने की सबसे सामान्य प्रणाली है। Palampur में सभी किसान कम से कम दो मुख्य फ़सलें पैदा करते हैं। कई किसान पिछले 15-20 वर्षों से तीसरी फ़सल के रूप में आलू पैदा कर रहे हैं। चित्र संख्या 1.3 जिसमें गेहूँ, बाजरा, गन्ना और आलू जैसी विभिन्न फ़सलें दिखाई गई हैं। आइए चर्चा करें। पॉइंट एक। सारणी 1.1 में 10 लाख हेक्टेयर की इकाइयों में भारत में कृषि क्षेत्र को दिखाया गया है। सारणी के नीचे दिए गए आरेख में इसे चित्रित करें। आरेख क्या दिखाता है? कक्षा में चर्चा करें। पॉइंट दो। क्या सिंचाई के अंतर्गत आने वाले क्षेत्र को बढ़ाना आवश्यक है? क्यों? पृष्ठ संख्या चार। सारणी 1.1 पिछले वर्षों में जुताई क्षेत्र, वर्ष तथा कृषि क्षेत्र मिलेनियम हेक्टर में। वर्ष 1950 कृषि क्षेत्र मिलेनियम हेक्टर 120। वर्ष 1960 कृषि क्षेत्र मिलेनियम हेक्टर 130। वर्ष 1970 मिलेनियम हेक्टर 140।
वर्ष 1980 कृषि क्षेत्र मिलेनियम हेक्टर 140। वर्ष 1990 कृषि क्षेत्र मिलेनियम हेक्टर 140। वर्ष 2000 कृषि क्षेत्र मिलेनियम हेक्टर 140। वर्ष 2004 कृषि क्षेत्र मिलेनियम हेक्टर 140। वर्ष 2006 कृषि क्षेत्र मिलेनियम हेक्टर 140। वर्ष 2008 कृषि क्षेत्र मिलेनियम हेक्टर 140। इस बॉक्स में पहले बताए गए बॉक्स के वर्ष और कृषि क्षेत्र मिलेनियम हेक्टर को ग्राफ द्वारा दर्शाया गया है। उदाहरण के लिए 1950 और ग्राफ है 120। बाकी आप स्वयं बनाएँ। आप Palampur में पैदा की जाने वाली फसलों के बारे में सुन चुके हैं। अपने क्षेत्र में पैदा की जाने वाली फसलों की सूचना के आधार पर निम्न सारणी को भरिए। अर्थात सारणी में पहले लिखिए फसल का नाम, फिर किस माह में बोई गई, किस माह में काटी गई और अंत में सिंचाई का साधन, अर्थात वर्षा, तालाब, नलकूप, नहर आदि। आपने सुना कि एक ही जमीन के टुकड़े से उत्पादन बढ़ाने का एक तरीका बहुविध फसल प्रणाली है। दूसरा तरीका अधिक उपज के लिए खेती में आधुनिक कृषि विधियों का प्रयोग करना है। उपज को भूमि के किसी टुकड़े में एक ही मौसम में पैदा की गई फसल के रूप में मापा जाता है। 1960 के दशक के मध्य तक खेती में पारंपरिक बीजों का प्रयोग किया जाता था, जिनकी उपज अपेक्षाकृत कम थी। परंपरागत बीजों को कम सिंचाई की आवश्यकता होती थी। किसान उर्वरकों के रूप में गाय के गोबर या दूसरी प्राकृतिक खाद का प्रयोग करते थे। ये सब किसानों के पास तत्काल ही उपलब्ध थे, उन्हें इनको खरीदना नहीं पड़ता था। 1960 के दशक के अंत में हरित क्रांति ने भारतीय किसानों को अधिक उपज वाले बीजों अर्थात एच वाई वी के द्वारा गेहूँ और चावल की खेती करने के तरीके सिखाए। परंपरागत बीजों की तुलना में एच वाई वी बीजों से एक ही पौधे से ज्यादा मात्रा में अनाज पैदा होने की आशा थी। इसके परिणाम स्वरूप जमीन के उसी टुकड़े में पहले की अपेक्षा कहीं अधिक अनाज की मात्रा पैदा होने लगी। यद्यपि अति उपज प्रजातियों वाले बीजों से अधिकतम उपज पाने के लिए बहुत ज्यादा पानी तथा रासायनिक खाद और कीटनाशकों की जरूरत थी। अधिक उपज केवल अति उपज प्रजातियों वाले बीजों, सिंचाई, रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों आदि के संयोजन से ही संभव थी।
भारत में पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के किसानों ने खेती के आधुनिक तरीकों का सबसे पहले प्रयोग किया। इन क्षेत्रों में किसानों ने खेती में सिंचाई के लिए नलकूप और एचवाईवी बीजों, रासायनिक उर्वरकों तथा कीटनाशकों का प्रयोग किया। उनमें से कुछ ने ट्रैक्टर और फसल गहाने के लिए मशीनें खरीदी, जिसने जुताई और कटाई के काम को तेज कर दिया। उन्हें इनसे गेहूँ की ज्यादा पैदावार प्राप्त हुई। Palampur में परंपरागत बीजों से गेहूँ की उपज 1300 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर थी। एचवाईवी बीजों से उपज 3200 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर तक पहुँच गई। गेहूँ के उत्पादन में बहुत अधिक वृद्धि हुई। किसानों के पास बाजार में बेचने को अब अधिशेष गेहूँ की काफी मात्रा उपलब्ध थी। पृष्ठ चार पर एक चित्र है, चित्र संख्या 1.4, जिसमें आधुनिक कृषि के तरीके, एचवाईवी बीज, रासायनिक उर्वरक आदि दिखाए गए हैं। पृष्ठ संख्या पाँच, आइए चर्चा करें। पॉइंट एक, बहुविधि फसल प्रणाली और खेती की आधुनिक विधियों में क्या अंतर है? सारणी 1.2 दालों और गेहूँ का उत्पादन टन में। बॉक्स में वर्ष, दाल का उत्पादन तथा गेहूँ का उत्पादन। उन्नीस सौ पैंसठ छियासठ दाल का उत्पादन 10 टन, गेहूँ का उत्पादन 10 टन। 1970-71 में दाल का उत्पादन 12 टन, गेहूँ का उत्पादन 24 टन। वर्ष उन्नीस सौ अस्सी इक्यासी में दाल का उत्पादन 11 टन, गेहूँ का उत्पादन 36 टन। वर्ष उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में दाल का उत्पादन 14 टन, गेहूँ का उत्पादन 55 टन। वर्ष 2000-2001 दाल का उत्पादन 11 टन, गेहूँ का उत्पादन 70 टन। वर्ष 2010-2011 दाल का उत्पादन 18 टन, गेहूँ का उत्पादन 86 टन। स्रोत कृषि एवं सहकारिता विभाग, आर्थिक एवं सांख्यिकीय निदेशालय। पॉइंट दो, सारणी 1.2 में भारत में हरित क्रांति के बाद गेहूँ और दालों के उत्पादन को करोड़ टन इकाइयों में दिखाया गया है। इसे एक आरेख बनाकर दिखाइए। क्या हरित क्रांति दोनों ही फसलों के लिए समान रूप से सफल सिद्ध हुई? विचार विमर्श करें। पॉइंट तीन, आधुनिक कृषि विधियों को अपनाने वाले किसान के लिए आवश्यक कार्यशील पूंजी क्या है? पॉइंट चार, पहले की तुलना में कृषि की आधुनिक विधियों के लिए किसानों को अधिक नकद की जरूरत पड़ती है, क्यों?
सुझाई गई क्रियाएँ। खेत पर जाने के पश्चात अपने क्षेत्र के कुछ किसानों से बातें कर ये मालूम कीजिए। एक, आधुनिक या परंपरागत या मिश्रित खेती की इन विधियों में से किसान किसका प्रयोग करते हैं? एक टिप्पणी लिखिए। दो, सिंचाई के क्या स्रोत हैं? तीन, कृषि भूमि के कितने भाग में सिंचाई होती है? बहुत कम, लगभग आधी, अधिकांश अथवा समस्त। चार, किसान अपने लिए आवश्यक आगत कहाँ से प्राप्त करते हैं? पॉइंट तीन, क्या भूमि ये धारण कर पाएगी? भूमि एक प्राकृतिक Sansadhan है, अतः इसका सावधानी पूर्वक प्रयोग करने की जरूरत है। वैज्ञानिक रिपोर्टों से संकेत मिलता है कि खेती की आधुनिक कृषि विधियों ने प्राकृतिक Sansadhan आधार का अति उपयोग किया है। अनेक क्षेत्रों में हरित क्रांति के कारण उर्वरकों के अधिक प्रयोग से मिट्टी की उर्वरता कम हो गई है। इसके अतिरिक्त नलकूपों से सिंचाई के कारण भूमि जल के सतत प्रयोग से भौम जल स्तर कम हो गया है। मिट्टी की उर्वरता और भौम जल जैसे पर्यावरणीय Sansadhan कई वर्षों में बनते हैं। एक बार नष्ट होने के बाद उन्हें पुनर्जीवित करना बहुत कठिन है। कृषि का भावी विकास सुनिश्चित करने के लिए हमें पर्यावरण की देखभाल करनी चाहिए। सुझाई गई क्रिया। एक, अखबारों अथवा पत्रिकाओं से पाठ में दी गई रिपोर्टें पढ़ने के बाद कृषि मंत्री को ये बताते हुए अपने शब्दों में एक पत्र लिखिए कि कैसे रासायनिक उर्वरकों का प्रयोग हानिकारक हो सकता है। पृष्ठ संख्या छह। बॉक्स। रासायनिक उर्वरक ऐसे खनिज देते हैं जो पानी में घुल जाते हैं और पौधों को तुरंत उपलब्ध हो जाते हैं, लेकिन मिट्टी इन्हें लंबे समय तक धारण नहीं कर सकती। वे मिट्टी से निकलकर भौम जल, नदियों और तालाबों को प्रदूषित करते हैं। रासायनिक उर्वरक मिट्टी में उपस्थित जीवाणुओं और सूक्ष्म अवयवों को नष्ट कर सकते हैं। इसका अर्थ है कि उनके प्रयोग के कुछ समय पश्चात मिट्टी पहले की तुलना में कम उपजाऊ रह जाएगी। स्रोत डाउन टू अर्थ, नई दिल्ली। देश में रासायनिक खाद का सबसे अधिक प्रयोग पंजाब में है। रासायनिक खाद के निरंतर प्रयोग ने मिट्टी की गुणवत्ता को कम कर दिया है। पंजाब के किसानों को पहले का उत्पादन स्तर पाने के लिए अब अधिक से अधिक रासायनिक उर्वरकों और अन्य आगतों का प्रयोग करना पड़ता है। इसका मतलब है कि वहाँ खेती की लागत बहुत तेजी से बढ़ रही है। स्रोत द ट्रिब्यून, चंडीगढ़। पॉइंट चार।
Palampur के किसानों में भूमि किस प्रकार वितरित है? आपने ये जान लिया होगा कि खेती के लिए भूमि कितनी महत्वपूर्ण है। दुर्भाग्यवश खेती के काम में लगे सभी लोगों के पास खेती के लिए पर्याप्त भूमि नहीं है। Palampur में 450 परिवारों में से लगभग एक तिहाई अर्थात 150 परिवारों के पास खेती के लिए भूमि नहीं है, जो अधिकांशतः दलित हैं। बाकी परिवारों में से 240 परिवार जिनके पास भूमि है, दो हेक्टेयर से कम क्षेत्रफल वाले छोटे भूमि के टुकड़ों पर खेती करते हैं। भूमि के ऐसे टुकड़ों पर खेती करने से किसानों के परिवारों को पर्याप्त आमदनी नहीं होती। 1960 में कृषक गोविंद के पास 2.25 हेक्टेयर अधिकतर असिंचित भूमि थी। गोविंद अपने तीन पुत्रों की मदद से इस भूमि पर खेती करता था। यद्यपि वे बहुत आराम से नहीं रह रहे थे, लेकिन परिवार अपनी एक भैंस से होने वाली कुछ अतिरिक्त आय के द्वारा अपना गुजारा कर रहा था। गोविंद की मृत्यु के कुछ वर्ष पश्चात ये भूमि उसके तीनों पुत्रों के बीच बंट गई। प्रत्येक के पास अब केवल शून्य दशमलव सात पाँच हेक्टेयर भूमि का टुकड़ा था। परंतु अब बेहतर सिंचाई व्यवस्था और खेती की आधुनिक विधियों के बावजूद गोविंद के बेटे अपनी जमीन से गुजारा नहीं कर पा रहे हैं। वर्ष के कुछ भाग में उन्हें कुछ अतिरिक्त कार्य भी ढूंढना पड़ता है। चित्र संख्या 1.5 जिसमें Palampur गाँव में कृषि भूमि का वितरण दिखाया गया है। चित्र 1.5 में आप एक खेत के चारों ओर बिखरे हुए भूमि के छोटे-छोटे टुकड़े देख सकते हैं। इन पर छोटे किसान खेती करते हैं। दूसरी ओर गाँव के आधे से ज्यादा क्षेत्र में काफी बड़े आकार के प्लॉट हैं। Palampur में मझोले और बड़े किसानों के 60 परिवार हैं जो दो हेक्टेयर से अधिक भूमि पर खेती करते हैं। कुछ बड़े किसानों के पास 10 हेक्टेयर या इससे अधिक भूमि है। पृष्ठ संख्या सात। आइए चर्चा करें। एक, चित्र 1.5 में क्या तुम छोटे किसानों द्वारा खेती में प्रयुक्त भूमि को छायांकित कर सकते हो? दो, किसानों के इतने अधिक परिवार भूमि के इतने छोटे प्लॉटों पर क्यों खेती करते हैं? तीन, आरेख 1.1 में भारत में किसानों और उनके द्वारा खेती में प्रयुक्त भूमि का वितरण दिया गया है। इसकी कक्षा में चर्चा करें। आरेख 1.1 कृषि क्षेत्र और कृषकों का वितरण। कृषि क्षेत्र और कृषकों की संख्या। यहाँ दो गोलाकार हैं, एक में कृषि क्षेत्र दर्शाया गया है और दूसरे में कृषकों की संख्या। उदाहरण के लिए कृषि क्षेत्र है 36% और कृषकों की संख्या 20%।
छोटे कृषक अर्थात दो हेक्टेयर से कम वाले चौंसठ प्रतिशत, मझोले और बड़े कृषक अर्थात दो हेक्टेयर से अधिक वाले अस्सी प्रतिशत। स्रोत agriculture statistics at a glance 2006, department of agriculture and corporation, ministry of agriculture, government of India. आइए चर्चा करें। एक, क्या आप इस बात से सहमत हैं कि Palampur में कृषि भूमि का वितरण असमान है? क्या भारत में भी ऐसी ही स्थिति है? व्याख्या कीजिए। पाँच, श्रम की व्यवस्था कौन करेगा? भूमि के पश्चात श्रम उत्पादन का दूसरा आवश्यक कारक है। खेती में बहुत ज्यादा परिश्रम की आवश्यकता होती है। छोटे किसान अपने परिवारों के साथ अपने खेतों में स्वयं काम करते हैं। इस तरह वे खेती के लिए आवश्यक श्रम की व्यवस्था स्वयं ही करते हैं। मझोले और बड़े किसान अपने खेतों में काम करने के लिए दूसरे श्रमिकों को किराए पर लगाते हैं। आइए चर्चा करें। चित्र संख्या 1.6। चित्र 1.6 में छह अलग-अलग चित्र हैं जिनमें खेतों में कार्य दिखाया गया है, अर्थात गेहूँ की फसल, कटाई, बीज बोना, कीटनाशकों का छिड़काव तथा आधुनिक एवं परंपरागत विधियों से फसलों की जुताई दिखाई गई है। खेतों में किए जाने वाले कार्यों को चित्र 1.6 में पहचानिए तथा इनको उचित क्रम में व्यवस्थित कीजिए। पृष्ठ संख्या आठ। खेतों में काम करने के लिए श्रमिक या तो भूमिहीन परिवारों से आते हैं या बहुत छोटे प्लॉटों में खेती करने वाले परिवारों से। खेतों में काम करने वाले श्रमिकों का उगाई गई फसल पर कोई अधिकार नहीं होता जैसा किसानों का होता है, बल्कि उन्हें उन किसानों द्वारा मजदूरी मिलती है जिनके लिए वे काम करते हैं। मजदूरी नकद या वस्तु जैसे अनाज के रूप में हो सकती है। कभी-कभी श्रमिकों को भोजन भी मिलता है। मजदूरी एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र, एक फसल से दूसरी फसल और खेत में एक से दूसरे कृषि कार्य जैसे बुआई और कटाई के लिए अलग-अलग होती है। रोजगार की अवधि में भी काफी भिन्नताएँ हैं। खेत में काम करने वाले श्रमिक या तो दैनिक मजदूरी के आधार पर कार्य करते हैं या उन्हें कार्य विशेष जैसे कटाई या पूरे साल के लिए काम पर रखा जा सकता है। चित्र संख्या 1.7 जिसमें डाला और रामकली के बीच बातचीत है। डाला और रामकली गाँव के सबसे निर्धन नागरिक में से हैं। डाला, आजकल काम मिलना कठिन है। केवल बड़े किसान ही हमें रखते हैं और वो भी बहुत कम दिनों के लिए।
रामकली, घनश्याम एक बड़ा किसान है और उसने अभी-अभी एक हार्वेस्टर खरीदा है, इसलिए इस वर्ष कटाई के मौसम में हमें और भी कम काम मिलेगा। पिछले वर्ष मैंने पूरे वर्ष में पाँच माह से भी कम समय काम किया था। डाला, हमारे पास जुताई के लिए ट्रैक्टर, कटाई के लिए हार्वेस्टर तथा गहाई के लिए थ्रेशर है। यहाँ तक कि खरपतवार को साफ करने के लिए कुछ किसान खरपतवार नाशकों को छिड़कते हैं। डाला, मुझे स्थानीय साहूकार को दो हजार रुपए देने हैं। मैंने पिछली गर्मियों में एक हजार रुपए लिए थे जब खेतों में काम नहीं था। मैं इसे कैसे चुकता कर पाऊँगा? मैं दो वक्त के भोजन के लिए भी कठिनाई से कमाता हूँ। रामकली, इस वर्ष मुझे रायगंज में ईंट भट्टे पर काम की तलाश करनी पड़ेगी। मेरी स्थिति भी ज्यादा अच्छी नहीं है। पिछले कर्ज के कारण साहूकार मुझे ऋण देने से मना कर देते हैं। डाला Palampur में दैनिक मजदूरी पर काम करने वाला एक भूमिहीन श्रमिक है। इसका मतलब है कि उसे लगातार काम ढूंढते रहना पड़ता है। सरकार द्वारा खेतों में काम करने वाले श्रमिकों के लिए एक दिन का न्यूनतम वेतन एक सौ पंद्रह रुपये निर्धारित है, लेकिन डाला को मात्र अस्सी रुपये ही मिलते हैं। Palampur में खेतीहर श्रमिकों में बहुत ज्यादा स्पर्धा है, इसलिए लोग कम वेतन में भी काम करने को सहमत हो जाते हैं। डाला अपनी स्थिति के बारे में रामकली से शिकायत करता है, जो कि एक अन्य खेतीहर श्रमिक है। डाला और रामकली दोनों गाँव के निर्धनतम व्यक्तियों में से हैं। पृष्ठ संख्या नौ। आइए चर्चा करें। एक, डाला तथा रामकली जैसे खेतीहर श्रमिक गरीब क्यों हैं? दो, गोसाईपुर और मझौली उत्तर बिहार के दो गाँव हैं। दोनों गांवों के कुल 850 परिवारों में 250 से अधिक पुरुष ऐसे हैं जो पंजाब और हरियाणा के ग्रामीण इलाकों या दिल्ली, मुंबई, सूरत, हैदराबाद या नागपुर में काम कर रहे हैं। इस प्रकार का प्रवास अधिसंख्य भारतीय गांवों में होता है। लोग प्रवास क्यों करते हैं? क्या आप इस बात की व्याख्या अपनी कल्पना के आधार पर कर सकते हैं कि गोसाईपुर और मझोली के प्रवासी अपने गंतव्यों पर किस तरह काम करते होंगे? छह, खेतों के लिए आवश्यक पूंजी। आप पहले ही सुन चुके हैं कि खेती के आधुनिक तरीकों के लिए बहुत अधिक पूंजी की आवश्यकता होती है। अतः अब किसानों को पहले की अपेक्षा ज्यादा पैसा चाहिए। एक, अधिसंख्य छोटे किसानों को पूंजी की व्यवस्था करने के लिए पैसा उधार लेना पड़ता है। वे बड़े किसानों से या गाँव के साहूकारों से या खेती के लिए विभिन्न आगतों की पूर्ति करने वाले व्यापारियों से कर्ज लेते हैं। ऐसे कर्जों पर ब्याज की दर बहुत ऊँची होती है। कर्ज चुकाने के लिए उन्हें बहुत कष्ट सहने पड़ते हैं।
दो, छोटे किसानों के विपरीत मझोले और बड़े किसानों को खेती से बचत होती है। इस तरह वे आवश्यक पूंजी की व्यवस्था कर लेते हैं। इन किसानों को बचत कैसे होती होगी? आप इसका उत्तर अगले भाग में पाएँगे। सविता की कहानी। सविता एक लघु कृषक है। वो अपनी एक हेक्टेयर ज़मीन पर गेहूँ पैदा करने की योजना बनाती है। बीज और कीटनाशकों के अतिरिक्त उसे पानी खरीदने और खेती के औजारों की मरम्मत करवाने के लिए नकद पैसों की ज़रूरत है। उसका अनुमान है कि कार्यशील पूंजी के रूप में ही उसे तीन हज़ार रुपए चाहिए। उसके पास पैसा नहीं है, इसलिए वो एक बड़े किसान तेजपाल सिंह से कर्ज लेने का निर्णय लेती है। तेजपाल सिंह सविता को 24 प्रतिशत की दर पर चार महीने के लिए कर्ज देने को तैयार हो जाता है, जो ब्याज की एक बहुत ऊँची दर है। सविता को ये भी वचन देना पड़ता है कि वो कटाई के मौसम में उसके खेतों में एक श्रमिक के रूप में पैंतीस रुपये प्रतिदिन पर काम करेगी। आप भी कह सकते हैं कि ये मजदूरी बहुत कम है। सविता जानती है कि उसे अपने खेत की कटाई पूरी करने में बहुत मेहनत करनी पड़ेगी और उसके बाद तेजपाल के खेतों में श्रमिक की तरह काम करना होगा। कटाई का समय बहुत व्यस्त होता है। तीन बच्चों की माँ के रूप में उस पर घर के कामों की भी बहुत ज़िम्मेदारी है। सविता इन कठोर शर्तों को मानने के लिए तैयार हो जाती है, क्योंकि उसे मालूम है कि छोटे किसानों को कर्ज मिलना बहुत कठिन है। पृष्ठ संख्या दस। सात। अधिशेष कृषि उत्पादों की बिक्री। मान लीजिए कि किसानों ने उत्पादन के तीनों कारकों का प्रयोग कर अपनी भूमि में गेहूँ पैदा किया है। गेहूँ की कटाई की जाती है और उत्पादन पूर्ण हो जाता है। किसान गेहूँ का क्या करते हैं? वे परिवार के उपभोग के लिए कुछ गेहूँ रख लेते हैं और अधिशेष गेहूँ को बेच देते हैं। सविता और गोविंद के बेटों जैसे छोटे किसानों के पास बहुत कम अधिशेष गेहूँ होता है, क्योंकि उनका कुल उत्पादन बहुत कम होता है तथा इसमें से एक बड़ा भाग वे परिवार की आवश्यकताओं के लिए रख लेते हैं। इसलिए मझोले और बड़े किसान ही बाजार में गेहूँ की पूर्ति करते हैं। चित्र 1.1 में आप गेहूँ से लदी बाजार जाती बैलगाड़ी देख सकते हैं। बाजार में व्यापारी गेहूँ खरीदकर उसे आगे कस्बों और शहरों के दुकानदारों को बेच देते हैं। एक बड़े किसान तेजपाल सिंह को अपनी समस्त भूमि से 350 क्विंटल अधिशेष गेहूँ प्राप्त होता है। अपने अतिरिक्त गेहूँ को वो रायगंज के बाजार में बेच देता है और अच्छी कमाई करता है।
तेजपाल सिंह इस कमाई का क्या करता है? पिछले वर्ष तेजपाल सिंह ने अधिकांश पैसा बैंक के अपने खाते में जमा कर दिया था। बाद में उसने इस पैसे का उपयोग सविता जैसे किसानों को कर्ज देने में किया, जिन्हें कर्ज की आवश्यकता थी। उसने बचत का उपयोग अगले मौसम की खेती के लिए कार्यशील पूंजी की व्यवस्था करने में भी किया। इस वर्ष तेजपाल सिंह बचत के पैसों से एक और ट्रैक्टर खरीदने की योजना बना रहा है। दूसरे ट्रैक्टर से उसकी स्थिर पूंजी में वृद्धि हो जाएगी। तेजपाल सिंह की भांति दूसरे बड़े और मझोले किसान भी खेती के अधिशेष कृषि उत्पादों को बेचते हैं। कमाई के एक भाग को अगले मौसम के लिए पूंजी की व्यवस्था के लिए बचाकर रखा जाता है। इस तरह वे अपनी खेती के लिए पूंजी की व्यवस्था अपनी ही बचतों से कर लेते हैं। कुछ किसान बचत का उपयोग पशु, ट्रक आदि खरीदने अथवा दुकान खोलने में भी करते हैं। जैसा कि हम सुनेंगे, इन सबको गैर कृषि कार्यों के लिए पूंजी कहते हैं। अब तक की कहानी। हमने उत्पादन के तीन कारकों, भूमि, श्रम और पूंजी तथा खेती में उनके प्रयोग के बारे में पढ़ा। आइए अब दिए गए रिक्त स्थानों को भरें। उत्पादन के तीन कारकों में श्रम उत्पादन का सर्वाधिक प्रचुर मात्रा में उपलब्ध कारक है। ऐसे अनेक लोग हैं जो गांवों में खेतीहर मजदूरों के रूप में काम करने को तैयार हैं, जबकि काम के अवसर सीमित हैं। वे या तो भूमिहीन परिवारों से हैं या रिक्त स्थान की पूर्ति करें। उन्हें बहुत कम मजदूरी मिलती है और वे एक कठिन जीवन जीते हैं। श्रम के विपरीत रिक्त स्थान की पूर्ति करें, उत्पादन का एक दुर्लभ कारक है। कृषि भूमि का क्षेत्र रिक्त स्थान की पूर्ति करें है। इसके अतिरिक्त उपलब्ध भूमि भी रिक्त स्थान की पूर्ति करें, समान अथवा असमान रूप से खेती में लगे लोगों में वितरित है। ऐसे कई छोटे किसान हैं जो भूमि के छोटे टुकड़ों पर खेती करते हैं और जिनकी स्थिति भूमिहीन खेतीहर मजदूरों से बेहतर नहीं है। उपलब्ध भूमि का अधिकतम प्रयोग करने के लिए किसान रिक्त स्थान की पूर्ति करें और रिक्त स्थान की पूर्ति करें का उपयोग करते हैं। इन दोनों से फसलों के उत्पादन में वृद्धि हुई है। खेती की आधुनिक विधियों में रिक्त स्थान की पूर्ति करें की अत्यधिक आवश्यकता होती है। छोटे किसानों को सामान्यतः पूंजी की व्यवस्था करने के लिए पैसा उधार लेना पड़ता है और कर्ज चुकाने के लिए उन्हें बहुत कष्ट सहने पड़ते हैं। इसलिए विशेष रूप से छोटे किसानों के लिए पूंजी भी उत्पादन का एक दुर्लभ कारक है। यद्यपि भूमि और पूंजी दोनों दुर्लभ हैं, उत्पादन के इन दोनों कारकों में एक मूल अंतर है। रिक्त स्थान की पूर्ति करें प्राकृतिक Sansadhan है, जबकि रिक्त स्थान की पूर्ति करें मानव निर्मित है।
पूंजी को बढ़ाना संभव है, जबकि भूमि स्थिर है। इसलिए ये बहुत आवश्यक है कि हम भूमि और खेती में प्रयुक्त अन्य प्राकृतिक संसाधनों की अच्छी तरह देखभाल करें। Palampur में गैर कृषि क्रियाएँ। हमने सुना कि Palampur में खेती ही प्रमुख उत्पादन क्रिया है। अब हम कुछ गैर कृषि उत्पादन क्रियाओं पर विचार करेंगे। Palampur में काम करने वाले केवल 25 प्रतिशत लोग कृषि के अतिरिक्त अन्य कार्य करते हैं। एक, डेयरी, अन्य प्रचलित क्रिया। Palampur के कई परिवारों में डेयरी एक प्रचलित क्रिया है। लोग अपनी भैंसों को कई तरह की घास और बरसात के मौसम में उगने वाली ज्वार और बाजरा अर्थात चरी खिलाते हैं। दूध को निकट के बड़े गाँव रायगंज में बेचा जाता है। शाहपुर शहर के दो व्यापारियों ने रायगंज में दूध संग्रहण एवं शीतलन केंद्र खोला हुआ है, जहाँ से दूध दूर दराज के शहरों और कस्बों में भेजा जाता है। पृष्ठ संख्या ग्यारह। आइए चर्चा करें। एक, हम तीन किसानों के उदाहरण लेते हैं। प्रत्येक ने अपने खेतों में गेहूँ बोया है, यद्यपि उनका उत्पादन भिन्न भिन्न है। स्तंभ दो, दूसरा किसान। प्रत्येक किसान के परिवार द्वारा गेहूँ का उपभोग समान है। स्तंभ तीन, तीसरा किसान। इस वर्ष के समस्त अधिशेष गेहूँ का उपयोग अगले वर्ष के उत्पादन के लिए पूंजी के रूप में किया जाता है। ये भी मान लीजिए कि उत्पादन इसमें प्रयुक्त होने वाली पूंजी का दो गुना होता है। सारणियों को पूरा करें। पहला किसान। ये सारणी इस प्रकार है। वर्ष, उत्पादन, उपभोग, अधिशेष उत्पादन उपभोग, अगले वर्ष के लिए पूंजी। वर्ष एक, उत्पादन सौ, उपभोग चालीस, अधिशेष उत्पादन उपभोग साठ, अगले वर्ष के लिए पूंजी साठ। वर्ष दो, उत्पादन 120, उपभोग 40, अधिशेष उत्पादन उपभोग, इसे आपको पूरा करना है। अगले वर्ष के लिए पूंजी, इसे आपको पूरा करना है। वर्ष तीन, उत्पादन आपको पूरा करना है, उपभोग 40, अधिशेष उत्पादन उपभोग आपको पूरा करना है, अगले वर्ष के लिए पूंजी, ये आपको पूरा करना है। दूसरा किसान, वर्ष एक, उत्पादन 80, उपभोग 40, अधिशेष उत्पादन उपभोग आपको पूरा करना है, अगले वर्ष के लिए पूंजी आपको पूरा करना है। वर्ष दो, उत्पादन आपको पूरा करना है, उपभोग 40, अधिशेष उत्पादन उपभोग आपको पूरा करना है, अगले वर्ष के लिए पूंजी आपको पूरा करना है। वर्ष तीन, उत्पादन आपको पूरा करना है, उपभोग 40, अधिशेष उत्पादन उपभोग आपको पूरा करना है, अगले वर्ष के लिए पूंजी आपको पूरा करना है। तीसरा किसान, वर्ष एक, उत्पादन साठ, उपभोग चालीस, अधिशेष उत्पादन उपभोग आपको पूरा करना है। अगले वर्ष के लिए पूंजी आपको पूरा करना है। वर्ष दो, उत्पादन आपको पूरा करना है, उपभोग चालीस, अधिशेष उत्पादन उपभोग आपको पूरा करना है। अगले वर्ष के लिए पूंजी आपको पूरा करना है। वर्ष तीन, उत्पादन आपको पूरा करना है, उपभोग चालीस, अधिशेष उत्पादन उपभोग आपको पूरा करना है। अगले वर्ष के लिए पूंजी आपको पूरा करना है। तीनों किसानों के गेहूँ के तीनों वर्षों के उत्पादन की तुलना कीजिए। तीसरे वर्ष तीसरे किसान के साथ क्या हुआ? क्या वो उत्पादन जारी रख सकता है? उत्पादन जारी रखने के लिए उसे क्या करना होगा? दो, Palampur में लघुस्तरीय विनिर्माण का एक उदाहरण। इस समय Palampur में पचास से कम लोग विनिर्माण कार्यों में लगे हैं। शहरों और कस्बों में बड़ी फैक्ट्रियों में होने वाले विनिर्माण के विपरीत Palampur में विनिर्माण में बहुत सरल उत्पादन विधियों का प्रयोग होता है और उसे छोटे पैमाने पर ही किया जाता है। विनिर्माण कार्य पारिवारिक श्रम की सहायता से अधिकतर घरों या खेतों में किया जाता है। श्रमिकों को कभी-कभार ही किराए पर लिया जाता है। मिश्रीलाल की कहानी। मिश्रीलाल ने गन्ना पेरने वाली एक मशीन खरीदी है जो बिजली से चलती है और उसे अपने खेत में लगाया है। पहले गन्नों को पेरने का काम बैलों की मदद से किया जाता था, पर अब लोग इसे मशीनों से करना पसंद करते हैं। मिश्रीलाल दूसरे किसानों से भी गन्ना खरीदकर उससे गुड़ बनाता है। गुड़ को फिर शाहपुर के व्यापारियों को बेचा जाता है। इस प्रक्रिया में मिश्रीलाल थोड़ा लाभ कमा लेता है। आइए चर्चा करें। एक, मिश्रीलाल को गुड़ बनाने की उत्पादन इकाई लगाने में कितनी पूंजी की जरूरत पड़ी? दो, इस कार्य में श्रम कौन उपलब्ध कराता है? तीन, क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि मिश्रीलाल क्यों अपना लाभ नहीं बढ़ा पा रहा है? चार, क्या आप ऐसे कारणों के बारे में सोच सकते हैं जिनसे उसे हानि भी हो सकती है? पांच, मिश्रीलाल अपना गुड़ गाँव में न बेचकर शाहपुर के व्यापारियों को क्यों बेचता है? पृष्ठ संख्या बारह। तीन, Palampur के दुकानदार। Palampur में ज्यादा लोग व्यापार वस्तु विनिमय नहीं करते। Palampur के व्यापारी वे दुकानदार हैं जो शहरों के थोक बाजारों से कई प्रकार की वस्तुएँ खरीदते हैं और उन्हें गाँव में लाकर बेचते हैं। आप सुनेंगे कि गाँव में छोटे जनरल स्टोरों में चावल, गेहूँ, चाय, तेल, बिस्कुट, साबुन, टूथपेस्ट, बैटरी, मोमबत्तियाँ, कॉपियाँ, पेन, पेंसिल, यहाँ तक कि कुछ कपड़े भी बिकते हैं। कुछ परिवारों ने जिनके घर बस स्टैंड के निकट हैं, अपने घर के एक भाग में छोटी दुकान खोल ली है। वे खाने की चीजें बेचते हैं। करीम की कहानी।
करीम ने गाँव में एक कंप्यूटर केंद्र खोल लिया है। हाल के वर्षों में कई विद्यार्थी शाहपुर शहर के कॉलेज जाने लगे हैं। करीम ने देखा कि गाँव के कई छात्र शहर की कंप्यूटर कक्षाओं में जाते हैं। गाँव में दो महिलाओं के पास कंप्यूटर अनुप्रयोग में डिग्री थी। उसने उन्हें काम पर लगाने का निश्चय किया। उसने कंप्यूटर खरीदे और अपने घर में बाजार की ओर खुले बाहर के कमरे में कक्षाएँ प्रारंभ की। हाई स्कूल के छात्रों ने पर्याप्त संख्या में इन कक्षाओं में आना प्रारंभ कर दिया है। आइए चर्चा करें। एक, करीम की पूंजी और श्रम किस रूप से मिश्रीलाल की पूंजी और श्रम से भिन्न है? दो, इससे पहले किसी और ने कंप्यूटर केंद्र क्यों नहीं शुरू किया? संभावित कारणों की चर्चा कीजिए। चार, परिवहन तेजी से विकसित होता एक क्षेत्रक। Palampur और रायगंज के बीच सड़क पर कई प्रकार के वाहन चलते हैं। रिक्शा वाले, तांगे वाले, जीप, ट्रैक्टर, ट्रक ड्राइवर तथा परंपरागत बैलगाड़ी और दूसरी गाड़ियाँ चलाने वाले वे लोग हैं जो परिवहन सेवाओं में शामिल हैं। वे लोगों और वस्तुओं को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाते हैं और इसके बदले में उन्हें पैसे मिलते हैं। गत कई वर्षों में परिवहन से जुड़े लोगों की संख्या बहुत बढ़ गई है। किशोर की कहानी। किशोर एक खेतीहर मजदूर है। अन्य ऐसे ही श्रमिकों की भांति किशोर को अपनी मजदूरी से अपने घर परिवार की आवश्यकताएँ पूरी करने में कठिनाई होती थी। कुछ वर्ष पहले किशोर ने बैंक से कर्ज लिया था। ये एक सरकारी कार्यक्रम के अंतर्गत था, जिसमें भूमिहीन निर्धन परिवारों को सस्ते कर्ज दिए जा रहे थे। किशोर ने इस पैसे से एक भैंस खरीदी। अब वो भैंस का दूध बेचता है। अब उसने अपनी भैंसा गाड़ी भी बना ली है, जिसमें वो कई प्रकार के सामान ले जाता है। सप्ताह में एक दिन वो गंगा के किनारे से कुम्हार के लिए मिट्टी लेकर आता है या कभी-कभी वो गुड़ अथवा अन्य वस्तुओं को लेकर शाहपुर जाता है। हर एक महीने उसे परिवहन संबंधित कोई ना कोई काम मिल जाता है। परिणाम स्वरूप किशोर पिछले वर्षों की तुलना में अब अधिक कमाने लगा है। आइए चर्चा करें। एक, किशोर की स्थायी पूंजी क्या है? दो, क्या आप सोच सकते हैं कि उसकी कार्यशील पूंजी कितनी होगी? तीन, किशोर कितनी उत्पादन क्रियाओं में लगा हुआ है? चार, क्या आप कह सकते हैं कि किशोर को Palampur की अच्छी सड़कों से लाभ हुआ है? पृष्ठ संख्या तेरह। सारांश। गाँव में खेती मुख्य उत्पादन क्रिया है। पिछले वर्षों में खेती की विधियों में कई महत्वपूर्ण परिवर्तन हुए हैं। इनकी वजह से किसान उतनी ही भूमि से अधिक फसल पैदा करने लगे हैं। ये एक महत्वपूर्ण उपलब्धि है क्योंकि भूमि स्थायी तथा दुर्लभ है।
उत्पादन को बढ़ाने के लिए भूमि और अन्य प्राकृतिक संसाधनों पर बहुत अधिक दबाव पड़ा है। खेती की नई विधियों में कम भूमि परंतु अधिक पूंजी की ज़रूरत पड़ती है। मझोले और बड़े किसान अपने उत्पादन से हुई बचत से अगले मौसम के लिए पूंजी की व्यवस्था कर लेते हैं। दूसरी ओर छोटे किसानों के लिए, जो भारत में किसानों की कुल संख्या का 80 प्रतिशत भाग है, पूंजी की व्यवस्था करना बहुत कठिन है। उनके भूखंड का आकार छोटा होने के कारण उनका उत्पादन पर्याप्त नहीं होता। अतिरिक्त साधनों की कमी के कारण वे अपनी बचत से पूंजी नहीं निकाल पाते, अतः उन्हें कर्ज लेना पड़ता है। कर्ज के अतिरिक्त कई छोटे किसानों को अपने व अपने परिवार के भरण पोषण के लिए खेतीहर मजदूरों के रूप में अतिरिक्त काम करना पड़ता है। श्रम पूर्ति उत्पादन के अन्य कारकों की तुलना में सबसे अधिक प्रचुर है, अतः नई विधियों में श्रम का अधिक प्रयोग करना आदर्श होता। दुर्भाग्यवश ऐसा नहीं हुआ। खेती में श्रमिकों का उपयोग सीमित है। अवसरों की तलाश में श्रमिक आस पड़ोस के गांवों, शहरों तथा कस्बों में जा रहे हैं। कुछ श्रमिकों ने गाँव में ही गैर कृषि क्षेत्र में काम करना प्रारंभ कर दिया है। इस समय गाँव में गैर कृषि क्षेत्र बहुत बड़ा नहीं है। भारत में ग्रामीण क्षेत्र के 100 कामगारों में से केवल 24 ही गैर कृषि कार्यों में लगे हैं। यद्यपि गाँव में अनेक प्रकार के गैर कृषि कार्य होते हैं, हमने केवल कुछ ही उदाहरण सुने हैं। प्रत्येक कार्य में नियुक्त लोगों की संख्या बहुत ही कम है। हम चाहेंगे कि भविष्य में गाँव में गैर कृषि उत्पादन क्रियाओं में भी वृद्धि हो। खेती के विपरीत गैर कृषि कार्यों में कम भूमि की आवश्यकता होती है। लोग कम पूंजी से भी गैर कृषि कार्य प्रारंभ कर सकते हैं। इस पूंजी को प्राप्त कैसे किया जाता है? या तो अपनी ही बचत का प्रयोग किया जाता है या फिर कर्ज लिया जाता है। आवश्यकता है कि कर्ज ब्याज की कम दर पर उपलब्ध हो, ताकि बिना बचत वाले लोग भी गैर कृषि कार्य शुरू कर सकें। गैर कृषि कार्यों के प्रसार के लिए ये भी आवश्यक है कि ऐसे बाजार हों जहाँ वस्तुएँ और सेवाएँ बेची जा सकें। Palampur में हमने सुना कि आस पड़ोस के गांवों, कस्बों और शहरों में दूध, गुड़, गेहूँ आदि उपलब्ध हैं। जैसे जैसे ज़्यादा गाँव कस्बों और शहरों से अच्छी सड़कों, परिवहन और टेलीफोन से जुड़ेंगे, भविष्य में गाँवों में गैर कृषि उत्पादन क्रियाओं के अवसर बढ़ेंगे। पृष्ठ चौदह। अभ्यास एक। भारत में जनगणना के दौरान दस वर्ष में एक बार प्रत्येक गाँव का सर्वेक्षण किया जाता है। Palampur से संबंधित सूचनाओं के आधार पर निम्न तालिका को भरिए। क अवस्थिति क्षेत्र, ख गाँव का कुल क्षेत्र, ग भूमि का उपयोग हेक्टेयर में। बॉक्स में कृषि भूमि, इस सारणी में अन्य कॉलम है। कृषि भूमि सिंचित, असिंचित। भूमि जो कृषि के लिए उपलब्ध नहीं है, अर्थात निवास स्थानों, सड़कों, तालाबों, चरागाहों आदि के क्षेत्र। 26 हेक्टेयर। घ, सुविधाएँ, शैक्षिक, चिकित्सा, बाजार, बिजली पूर्ति, संचार, निकटतम कस्बा। दो, खेती की आधुनिक विधियों के लिए ऐसे अधिक आगतों की आवश्यकता होती है जिन्हें उद्योगों में विनिर्मित किया जाता है। क्या आप सहमत हैं? तीन, Palampur में बिजली के प्रसार ने किसानों की किस तरह मदद की? चार, क्या सिंचित क्षेत्र को बढ़ाना महत्वपूर्ण है? क्यों? पाँच, Palampur के 450 परिवारों में भूमि के वितरण की एक सारणी बनाइए। छह, Palampur में खेतीहर श्रमिकों की मजदूरी न्यूनतम मजदूरी से कम क्यों है? सात, अपने क्षेत्र में दो श्रमिकों से बात कीजिए। खेतों में काम करने वाले या विनिर्माण कार्य में लगे मजदूरों में से किसी को चुनें। उन्हें कितनी मजदूरी मिलती है? क्या उन्हें नकद पैसा मिलता है या वस्तु रूप में? क्या उन्हें नियमित रूप से काम मिलता है? क्या वे कर्ज में हैं? आठ, एक ही भूमि पर उत्पादन बढ़ाने के अलग-अलग कौन से तरीके हैं? समझाने के लिए उदाहरणों का प्रयोग कीजिए। नौ, एक हेक्टेयर भूमि के मालिक किसान के कार्य का ब्यौरा दीजिए। दस, मझोले और बड़े किसान कृषि से कैसे पूंजी प्राप्त करते हैं? वे छोटे किसानों से कैसे भिन्न हैं? ग्यारह, सविता को किन शर्तों पर तेजपाल सिंह से ऋण मिला है? क्या ब्याज की कम दर पर बैंक से कर्ज मिलने पर सविता की स्थिति अलग होती? बारह, अपने क्षेत्र के कुछ पुराने निवासियों से बात कीजिए और पिछले तीस वर्षों में सिंचाई और उत्पादन के तरीकों में हुए परिवर्तनों पर एक संक्षिप्त रिपोर्ट लिखिए। वैकल्पिक। तेरह, आपके क्षेत्र में कौन से गैर कृषि उत्पादन कार्य हो रहे हैं? इनकी एक संक्षिप्त सूची बनाइए। चौदह, गांवों में और अधिक गैर कृषि कार्य प्रारंभ करने के लिए क्या किया जा सकता है? पृष्ठ संख्या पंद्रह। संदर्भ एटन गिलबर्ट उन्नीस सौ पिचासी, rural development in Asia, meetings with peasants, Sage Publications, New Delhi. Etten Gilbert उन्नीस सौ अट्ठासी, food and poverty, India's half won battle, Sage Publications, New Delhi. Raj K N उन्नीस सौ इक्यानवे, village India and its political economy, C T Kurien द्वारा संपादित economy, society and development, Sage Publications, New Delhi. Thorner Daniel and Thorner Ellis उन्नीस सौ बासठ, land and labour in India, Asia Publishing House, Mumbai.
अभी आप सुन रहे थे ये पाठ। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.